नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। शिवरात्रि किसी भी तिथि पर हो, पर अगर तो इस दिन का महत्व बढ़ जाता है। आज हम आपको आपके जीवन के घर परिवार की मुश्किलों से बाहर निकलने का एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे। इस प्रयोग को कोई भी महिला पुरुष दोनों ही कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, शिवरात्रि का पावन दिन है तो खासकर महिलाओं के लिए आज हम एक खास प्रयोग लेकर आए हैं। अगर आपके वैवाहिक जीवन में मुश्किलें हैं, आपके रिश्तों में बहुत दूरियां आ गई हैं, तलाक की नौबत आ गई है, होता क्या है कई बार साढ़े साती ढैया में रिश्तों की मुश्किलें ज़्यादा परेशान करती है। और वैसे भी अगर कुंडली ना मिले तो कहीं ना कहीं शत्रु राशि से भी विवाह हो जाता है, और विवाह हो जाए तो किसी का मन ही नहीं मिलेगा, ना आपके आपके पतिदेव के साथ मिलेगा, ना आपकी पत्नी के साथ मिलेगा। आप बोलना कुछ और चाहेंगे, वो समझेंगे कुछ और, कोई किसी को समझ नहीं पाएंगे। तब तब ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग कीजिए तो क्या होगा ना, आपके जीवन की मुश्किलें कम हो जाएगी, क्योंकि निभाना तो है, अब निभाना है तो क्यों ना प्रेम से निभाया जाए। एक सिंपल सा प्रयोग कीजिएगा। देखिए, शिव जी का दिन है, लेकिन जो माँ दुर्गा हैं, आज हम आपको सबसे पहले बता दें, हम आपको शिव पंचायत में ले जाएंगे। अब ये शिव पंचायत क्या होता है, देखिए आपने देखा होगा माँ दुर्गा का मंदिर या स्थान जहाँ भी आपके गांव में, आपके घर में, आपके शहर में आसपास होगा, तो वहाँ पर ब्रह्मा विष्णु महेश गणेश जी हर कोई होते हैं, और शिव पंचायत में भी पांच ही देव होते हैं। तो जहाँ भी शिव पंचायत है, माँ दुर्गा का मंदिर है या शिव जी का मंदिर है पर वहाँ शक्तिपीठ भी है, तो ऐसे जगह में आप जाइए, दो पान का पत्ता और बटर लेके, बटर यानी मक्खन। अब एक पान के पत्ते पर थोड़ा सा बटर रखकर माँ दुर्गा के सामने रख दें और दूसरा पान के पत्ते पर थोड़ा बटर रखकर माँ दुर्गा की मूर्ति के पीछे या फिर मंदिर के पीछे रख दें। लेकिन जब रखिएगा तो अपनी कामना कहिए, आपके जीवन में क्या मुश्किलें हैं, क्या समस्याएं हैं, आप क्या चाहते हैं। और ये प्रयोग आपको चुपके से करना है, शांत रह के करना है, टोका टोकी ना हो, बस मन का बहुत सारे उगेड़ कर रख दें माँ के सामने। और ये बटर वाला प्रयोग आप जब करेंगी, इस बार शिवरात्रि इसलिए होगा। अब मान लेते हैं आपने नहीं कर पाया किसी कारण बस, तब क्या करेंगी, तब आप जब नवरात्र में मंगलवार आएगा या फिर किसी भी महीने के शिवरात्रि जब मंगलवार के दिन होगा, तब आप उस दिन इस प्रयोग को कर लीजिएगा। आप देखिएगा, आप बस तीन मंगलवार ऐसे खास दिनों में ही आपको प्रयोग करना है, आपको लाभ जरूर मिलेगा। करके देखें, हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।